हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक pyorrhea और पेरियोडोंटाइटिस। pyorrhea को मेडिकल टर्म में बोलते हैं पेरियोडोंटाइटिस।
आइटिस वर्ड कहीं पे भी यूज़ हो, मींस इन्फ्लामेशन या स्वेलिंग या रेडनेस, ये सा, सारी चीज़ें आप लोगों को pyorrhea वाले पेशेंट में देखने को मिलेंगी। पेरियोडोंटाइटिस मीन्स जो आपका टूथ है, जो गम्स हैं, then sales हैं, उसको सपोर्ट प्रोवाइड कराते हैं। अगर सेल्स में, गम्स में स्वेलिंग हो तो उस सिचुएशन को पेरियोडोंटाइटिस कहते हैं। ओके,
डेफिनेशन की बात करते हैं। It is the gums infection and that damage the ligaments, gums and supporting bone. Gums infection हो जाता है लिगामेंट में, जो गम्स एंड सपोर्टिंग बोन होती हैं। There is a pus discharge from the root of the teeth and gums. Pus discharge होने लगता है टीथ एंड गम्स में। Pyorrhea is caused by bacteria is known as Pyorrhea alveolaris. It is the mostly occur in person over 14 years. जो pyorrhea बैक्टीरिया होता है उसको हम बोलते हैं pyorrhea एल्वोलराइज। Then ये मोस्टली अकर्स पर्सन में 14 ईयर पे होता है pyorrhea की प्रॉब्लम्स। causes की बात करते हैं। First one is poor hygiene. अगर आप टीथ को अच्छी तरह से क्लीन नहीं करेंगे या फिर प्रॉपर ब्रशिंग नहीं करेंगे या फिर खाना खाने के बाद आप माउथ क्लीन नहीं करेंगे तो आपको पुअर हाइजीन वाली प्रॉब्लम होगी, इससे आपको pyorrhea में प्रॉब्लम्स आएंगी। स्मोकिंग हैबिट हैबिट को अवॉइड करना चाहिए। चीविंग तम्बाकू बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, उससे पस फॉर्मेशन होगा, आपको ब्लीडिंग होगी। हार्मोनल चेंजेस जैसे आ सकते हैं। जेनेटिक्स प्रॉब्लम भी होती है किसी किसी को।
Sign and symptoms, swelling and bleeding gums, swelling भी होगी आपको एंड मसूड़ों में आपको ब्लीड ब्लड भी निकल रहा होगा, पेन बहुत होगा, बैड ब्रीथ, अगर आप किसी से बात कर रहे होंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा बदबू आएगी दूसरे पर्सन को, क्योंकि आपके उसमें पस फॉर्मेशन हो रहा होगा pyorrhea में, then bleeding भी हो रही होगी, गम्स भी और स्वेलिंग भी होगी, बहुत ही severe infection होगा आपके। टेंडरनेस, कहीं पे भी आपको वहाँ स्वेलिंग है, आप टच करेंगे तो बहुत ही टेंडरनेस महसूस होगा आपको। पस डिस्चार्ज, पस फॉर्मेशन भी उसमें हो रहा होगा। ट्रीटमेंट में देखते हैं सेल्फ केयर, माउथ क्लीन रखना चाहिए पेशेंट को, रेगुलरली ब्रशिंग टीथ करना चाहिए, रेगुलर मतलब डेली ब्रश करना चाहिए, बिल्कुल पुअर हाइजीन नहीं होनी चाहिए, माउथ वॉश करना चाहिए। Then second medication क्या क्या लेनी चाहिए, एंटीबायोटिक्स लेना चाहिए। Stop the growth of kill bacteria, जो बैक्टीरिया ग्रोथ कर रहे हैं उसे किल करेंगे antibiotics. Okay, then penicillin stop growth of kills specific bacteria जो होंगे उसे किल कर देंगे। सर्जरी में जेंजिटोटॉमी, इसमें सर्जिकल रिमूवल और डिसीज, गम्स डिसीज जो होंगी, जो मसूड़ों वाले डिसीज होंगी वो होंगी। गैंगियोप्लास्टी में होगा surgery to reshape health gums tissue around the teeth. फिर उसके बाद होगी रूट प्लानिंग। ओके, आज का हमारा टॉपिक था pyorrhea. अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, Subscribe करिए एंड then अपने फ्रेंड्स के साथ Share करिए। Thank you.